नमस्कार दोस्तों, ये है TVS Ntorq 125 Race XP latest model. तो Tvs ने इसको हाल ही में लॉन्च किया है मोर पावर और voice assist फीचर के साथ। ये इंडिया का ऐसा पहला स्कूटर है जिसमें आपको 10.2 पीएस की पावर मिल जाती है और voice assist का फीचर मिल जाता है जो आपको दूसरे किसी स्कूटर में नहीं मिलेगा। इसमें क्या-क्या बदलाव हुए हैं, इसका प्राइस कितना बढ़ गया है, माइलेज कितना है, इसके फीचर्स क्या हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश में इसका वाइजर मिल जाता है जिसके ऊपर स्मार्ट कनेक्ट का स्टिकर दिया गया है और इसके साइड में आपको इंडियन फ्लैग का स्टिकर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं और इसके नीचे की साइड में Tvs का थ्री डी में लोगो मिल जाता है और यहाँ भी आपको जो है पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है और इसके राइट हैंड साइड में आपको ग्राफिक्स मिल जाता है ग्रे कलर का और इसके दूसरी साइड में आपको ntorq का स्टिकर देखने को मिल जाता है जो कि ग्राफिक्स के साथ दिया गया है और यहाँ पर आपको ETFI की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और इसकी फ्रंट वाली हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको वाई शेप में एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं और इसकी जो हेडलाइट में कोई भी बल्ब यूज नहीं किया गया है। यहाँ पर आपको फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। जैसा कि आप इसकी रोशनी को देख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव इसका जो लुक है वो दिया गया है हेडलाइट का। और इसके नीचे की साइड में, में चलें तो यहाँ पर आपको जो है डुअल टोन कलर में मडगार्ड मिल जाता है और इसके साइड में चलें तो यहाँ पर आपको 220 एम एम की डिस्क ब्रेक मिल जाती है और इसके फ्रंट में आपको 180 बारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। पहले इसमें आपको जो है ब्लैक कलर के एलॉय मिलते थे, अब आपको इसमें जो है ऑरेंज कलर के एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं जो कि एक नया बदलाव है। और यहाँ पर आपको telescopic suspension with hydraulic damper type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ntorq और race xp का लोगो दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है इको और पावर मोड का इंडिकेशन लाइट मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो है इंजन माल फंक्शन लाइट देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है स्ट्रीट मोड और पावर मोड मिल जाता है। यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग और किलोमीटर पर आवर स्पीड और यहाँ पर आपको जो है वॉच मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर रीडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है ट्रिप किलोमीटर रीडिंग मिल जाती है। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है इंजन किल स्विच मिल जाता है इसको स्टार्ट और ऑन ऑफ करने के लिए। और यहाँ पर आपको हैजार्ड का स्विच मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में आपको जो है, अ, मोड मिल जाता है इसको स्ट्रीट मोड पर चलाने के लिए और स्पोर्ट्स मोड पर चलाने के लिए। और यहाँ से आप जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो multi mode display, street, sports mode, ride states और इसमें आप फ़ोन की incoming call, message, miss call alert, navigation assist, last park location assist, auto reply SMS, rider app, air filter, paper plus form filter, ये सारे ऑप्शन आप अपने फ़ोन से इस मीटर कंसोल में ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है, अ, हॉर्न का इंडिकेटर का स्विच और लो बीम हाई बीम का स्विच देखने को मिल जाता है।
इसके कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको रेड, ब्लैक और सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है पूरे स्कूटर में। और यहाँ पर ntorq और ETFI की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और इसके नीचे की साइड में 125 Race XP का ग्राफिक्स मिल जाता है रेड कलर के साथ। और नीचे की साइड में TVS रेसिंग का स्टिकर दिया गया है जो कि कार्बन फिनिश के ऊपर दिया गया है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। और यहाँ पर आपको 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और इसकी सीट के नीचे आपको जो है सिल्वर फिनिश मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है रेड कलर का कॉम्बिनेशन भी मिल जाता है और इसकी सीट के नीचे आपको जो है एक हुक भी मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। और यहाँ पर आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और यहाँ पर मेन स्टैंड दिया गया है। और यहाँ पर आप देखोगे साइड में तो यहाँ पर आपको जो है रेस का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है जो कि पीछे तक बड़ा लंबा सा दिया गया है और जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है इस स्कूटर को और जो कि मैट ब्लैक कलर के ऊपर दिया गया है। यहाँ पर आपको जो है ntorq 125 का 3D में लोगो देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है एक फुटरेस्ट भी मिल जाता है जो कि एडजस्टेबल है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें आपको 124.8 सीसी का air cooled four stroke single cylinder fuel injected engine मिल जाता है। इसकी मैक्सिमम पावर है 10.2 पीएस की 7000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.8 एनएम का 5500 आरपीएम पर। अब इसमें पहले से ज़्यादा पावर बढ़ा दी गई है 0.64 पीएस की और इसका जो टॉर्क है वो भी पहले से ज़्यादा बढ़ा दिया गया है 0.3 एनएम का, जो कि दोस्तों एक बहुत अच्छी बात है। और इसका जो कर्व वेट है वो 116 केजी का दिया गया है। रियर में आपको coil spring with hydraulic damper type के सस्पेंशन मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। और इसके रियर का जो टायर साइज है वो 110/80 12 का टायर साइज मिल जाता है और 12 इंच के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और यहाँ इसकी सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी वाली सीट मिल जाती है और इसकी जो सीट की जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। और यहाँ पर आपको दो ब्लैक कलर के ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं और इसमें आपको 5.8 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। और इसका जो फ्यूल टैंक है वो एक्सटर्नल दिया गया है। और यहाँ पर इसके पीछे की साइड से देखें तो यहाँ पर आपको जो है एलईडी टेल लैंप मिल जाती है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रही है। और नीचे की साइड में TVS का 3D में लोगो मिल जाता है और इसके दोनों साइड में आपको जो है एक्सटर्नल इंडिकेटर मिल जाते हैं लगे हुए और नीचे आपको जो है रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। ओवरऑल इसका जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है दोस्तों। और इसका जो कर्व वेट है वो 116 केजी का है। अब इसको दूसरी साइड से देखें तो यहाँ भी आपको जो है ntorq 125 का 3D में लोगो देखने को मिल जाता है। यहाँ भी आपको रेस का स्टिकर दिया गया है, ग्राफिक्स दिया गया है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और यहाँ भी आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो। यहाँ पर आपको CVTI की आदि की बैजिंग देखने को मिल जाती है। इसके ऊपर मेटल की दो प्लेट मिल जाती हैं। ओवरऑल इसके जो एग्जॉस्ट का लुक है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। इसके माइलेज की बात करें तो इसमें आपको 50 से 55 किलोमीटर का माइलेज आसानी से मिल जाएगा, जैसा कि ये 125 सीसी का स्कूटर है। और दोस्तों मैं आपको जो है इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूं। तो सबसे पहले हम स्कूटर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि स्कूटर है स्टार्ट हो चुका है, तो यहाँ से आप इसके जो है एग्जॉस्ट का साउंड नोट कर सकते हो। आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। जैसा कि यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड नोट नोट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो इसका जो साउंड है वो काफ़ी हैवी आपको यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और ये स्कूटर मेरे को काफ़ी अच्छा लगा और स्कूटर के मुकाबले, क्योंकि इसमें जो है बहुत सारे इसमें आपको फीचर्स मिल जाते हैं। अब दोस्तों इसके प्राइस की बात करूँ तो ये TVS Ntorq का टॉप मॉडल है जो कि XP 125 race edition है, जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। और इसकी जो जाहिर सी बात है कि इसकी जो कीमत है वो भी बढ़ गई है दो से तीन हज़ार रुपये। तो इसका जो ऑन रोड कीमत है वो एक लाख आठ हज़ार एक सौ पचास रुपये है। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है BENGAL TVS Birati showroom Kolkata showroom की। और शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले अगर आप इसका ऑन रोड प्राइस पूछना चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट कर देना अपनी सिटी का नाम, मैं आपको आपकी सिटी का TVS Ntorq का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके ज़रूर बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। मैं ऐसे ही नई बाइक स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।